हेलो प्यारे बच्चों, नमस्कार। प्यारे बच्चों, हमने लास्ट क्लास में 8.2 के फर्स्ट टाइप यानी फर्स्ट क्वेश्चन कर लिया था, ठीक है, जिसके आपको मैंने 4 क्वेश्चन करवाए थे और फोर्थ क्वेश्चन मैंने आपको करने के लिए दिया था। आज बच्चों हम आगे के क्वेश्चंस करेंगे, या मैं पहले फर्स्ट का ही फोर्थ पार्ट करवा देता हूं, जिन बच्चों से नहीं हुआ होगा उसका आंसर मैच कर लेते हैं। Sine 30 plus tan 45 minus cosec 60 sec 30 plus cos 60 plus cot 45। ठीक है जी, चलिए sin 30 का मतलब बच्चों 1/2, 45 का मतलब 1, 1 के नीचे कुछ नहीं तो 1, cos 60 का मतलब 2/√3, ये याद होने चाहिए बच्चों आपको। sec 30 की वैल्यू क्या होती है बच्चों 2/√3, और cos 60 की वैल्यू 1/2 और cot 45 की 1 1। हाँ जी, चलिए क्या करेंगे, पहले इसको सॉल्व कर लीजिए नंबर को, तो इससे करेंगे 1, 2 को 1 से करेंगे 2 अपॉन नीचे को नीचे करेंगे 2 माइनस 2/√3। सेम केस यहाँ पे भी, इसको इससे 1, इसको इससे 2, नीचे को नीचे से 2, तो ये हो जाएगा 3 अपॉन में 2 माइनस 2 अपॉन में √3। इस तरह ये हो जाएगा 2 अपॉन में √3 प्लस 3 अपॉन में 2। ठीक है, चलिए इसको भी ऐसे सॉल्व कर देते हैं। करो, इसको इससे करेंगे 3√3, इसको इससे करेंगे 4, नीचे को नीचे से करेंगे 2√3, इसको इससे करेंगे 4, इसको इससे करेंगे 3√3, नीचे को नीचे से करेंगे 2√3, नीचे को नीचे से करेंगे क्या आएगा 2√3। ठीक है बच्चों, चलिए आगे देखेंगे। अब क्या होगा, इस 2√3 से 2√3 कैंसिल, अब 3√3 माइनस 4 अपॉन 4 प्लस 3√3। अब जैसा ऊपर है वैसा ही नीचे बना लो। कैसे बना लो भाई, 4 पीछे है ना, तो 3√3 को आगे प्लस 4 को पीछे लिख देंगे, कोई फर्क नहीं पड़ेगा। क्यों नहीं पड़ेगा फर्क बच्चों? क्योंकि प्लस की चीज को आगे पीछे लिख दो तो कोई फर्क नहीं पड़ता। अब हम क्या करेंगे, अब हम करेंगे रैशनलाइजेशन। क्या करेंगे? रैशनलाइजेशन। बच्चों रैशनलाइजेशन के बारे में मैंने क्या बताया था आपको, बाय रैशनलाइजेशन हर का परिमेयकरण, हर का परिमेयकरण।
हाँ जी, हर का परिमेयकरण का मतलब होता है बच्चों कि जो चीज नीचे है उसी से मल्टीप्लाई और उसी से डिवाइड। बस फर्क इतना है कि अगर प्लस की चीज है तो दोनों तरफ क्या लगेगा, माइनस, और अगर माइनस होता तो दोनों क्या लगता, प्लस। करोगे तो 3 √3 माइनस 4 का होल स्क्वायर, ये आपको a plus B, ये आपको a minus B लग रहा है, तो मतलब a का स्क्वायर माइनस b का स्क्वायर, तो क्या बन जाएगा ये, खोलिए इसको, a minus B का whole square, a square plus b square plus minus 2ab। भाई 3 का स्क्वायर 9 और √3 का 3, 4 का स्क्वायर 16। इस तरह इसका भी 3 का स्क्वायर 9, √3 का 3, 4 का 16, 2 3 जा 6, 6 4 जा 24, और ये 9 3 जा 27 माइनस 16, 9 3 जा 27 प्लस 16 माइनस 24 √3, ये इतना है 11। ठीक है बच्चों, तो आपका आंसर जो बनेगा वो बनेगा 27 और 16, 43 माइनस 24 √3 अपॉन 11, ये आंसर है आपका। कीजिए, ये आपका आंसर है। ठीक है बच्चों, वीडियो पॉज करके नोट कर लिया। चलिए देखेंगे जरा, चलिए देखिए बच्चों, अब हम शुरू करने जा रहे हैं 8.2 का ही सेकंड का फर्स्ट क्वेश्चन। देखो सेकंड का फर्स्ट क्वेश्चन, ठीक है, जैसे 2 tan 30 upon 1 plus tan square 30, ठीक है, चार ऑप्शन दिए हुए हैं। Option number A sine 60, option number B cos 60, option number C tan 60 और ऑप्शन नंबर डी साइन 30। तो कह रहा बताइए कौन सा ऑप्शन इसको सॉल्व करने पर आएगा। ठीक है जी, कोई दिक्कत नहीं है। नाउ भाई 2 tan 30 की वैल्यू क्या होती है, 1 अपॉन √3। Tan 30 की वैल्यू क्या होती है, 1 अपॉन √3, इसका स्क्वायर, ये बनेगा 2 अपॉन में √3 1। बच्चों 1 का स्क्वायर 1 और √3 का स्क्वायर क्या होता है 3, इसके नीचे कुछ नहीं है तो क्या आएगा बच्चों 1। 2 √3, 3 की मल्टीप्लाई 1 से, 1 की मल्टीप्लाई 1 से, 3 की मल्टीप्लाई 1 से, तो बच्चों 2 √3 1 प्लस 3 4 अपॉन 3, हाँ जी बच्चों, आपको क्या सिखाया गया है कि फ्रैक्शन के नीचे फ्रैक्शन होगा तो नीचे वाला फ्रैक्शन क्या हो जाएगा, पलट जाएगा। पलटिए 3/4। प्यारे बच्चों ये तो कैंसिल हो गया, 2 1 जा 2, 2 2 जा 4, तो ये आ गया 3/2 इंटू √3। लेकिन बात यहीं खत्म नहीं होती। जैसा कि हमें पता है कि a जो होता है वो अंडर रूट a into में अंडर रूट a के बराबर होता है, सही बात है। तो जब a root a into root a के बराबर होता है तो क्या मैं लिख सकता हूं 3 बराबर होगा √3 इंटू √3 के? जी बिल्कुल सेम, ऊपर वाला ही ये मैच कर रहा है। तो क्या मैं इसे √3 इंटू √3 लिख सकता हूं? जी बिल्कुल। अब √3 से √3 कट गया, बचा √3/2। अब प्यारे बच्चों आपने टेबल अच्छे से पढ़ रखी है तो बताइए टेबल के अनुसार √3/2 किसमें आता है? साइन 60 में, कॉस 60 में, tan 60 में, साइन 30 में। भाई साइन 30 होता है 1/2, ये कैंसिल। हाँ भाई tan 60 √3 होता है, ये भी कैंसिल। Tan cos 60 1/2 होता है, ये भी कैंसिल। साइन 60 ये बचा, तो ऑप्शन नंबर क्या आया? ए। ऑप्शन नंबर क्या आया? ए। क्लियर? चलो नेक्स्ट क्वेश्चन। अब करेंगे हम क्वेश्चन नंबर कौन सा? Question number second. Question number second, question number second है 1 माइनस tan square 45, 1 plus tan square 45। ठीक है, कह रहा प्रूफ करो। ठीक है जी, प्रूफ कर देंगे। 1 tan 45 की वैल्यू 1, 1 का स्क्वायर, tan 45 की वैल्यू 1, 1 का स्क्वायर, 1, 1 का स्क्वायर 1, 1 प्लस 1, तो 1 में से 1 गया 0/2 और 0 को डिवाइड करेंगे तो 0। तो बच्चों ऑप्शन नंबर कौन सा? Option number D, D option है। ठीक है, इसके बाद थर्ड क्वेश्चन करेंगे। थर्ड कह रहा साइन 2a बराबर है 2 साइन ए के, तो बताओ ए की वैल्यू क्या होगी? तो ए की वैल्यू क्या पूछी? 0 डिग्री, 30 डिग्री, 45 डिग्री और 60 डिग्री। ठीक है, तो कह रहा बताओ कि भाई इनमें क्या होगा आपका वैल्यू। चलिए शुरू करते हैं। बच्चों आप इसको ना कभी ऐसे पता नहीं लगा सकते सॉल्व करके, क्यों? क्योंकि बच्चों यहाँ पे ना हम इसे कभी ऐसे सॉल्व कर ही नहीं सकते, क्योंकि साइन को कैसे चेंज करोगे, चेंज होएगा ही नहीं। तो ऐसी सिचुएशन में यहाँ पे हमें क्या करना चाहिए बच्चों, यहाँ पे एंगल पुट कर करके देख लेंगे। तो एक बार पहले 0 पुट करके देखो, फिर 30, फिर 45, फिर 60। तो मान लो आपने 0 पुट किया, करो भाई a is equal to 0 put करो, तो साइन 2 ए की जगह पे 0, 2 साइन ए की जगह पे 0, हाँ भाई साइन 2 इंटू में 0 0, और साइन 0 की वैल्यू तो 0 ही होती है, तो साइन 0 की वैल्यू 0, 2 इंटू में 0, तो 0 बराबर 0। तो इसका मतलब आंसर क्या है हमारा? A option. अब तुम्हें लगेगा कि यार ये तो क्या करा दिया सर ने। चलो एक बार एक काम करते हैं, 30 डिग्री प्रूफ करके देखते हैं। 30 डिग्री रखो, ए 2 ए की जगह पे 30, ए की जगह पे 30, ठीक है।
तो इससे मल्टीप्लाई करोगे 60 और ये 30, साइन 60 √3/2, जबकि साइन 30 1/2, तो कैंसिल, तो √3/2 बराबर 1। क्या ये कभी पॉसिबल है? भाई ये कभी पॉसिबल नहीं है। तो इसका मतलब ना बी है ना सी है ना डी है, तो यानी आंसर आपका क्या हुआ, 0 डिग्री। ठीक है बच्चों, फटाफट नोट करो इसे, फटाफट नोट करो इसे। और इसका फोर्थ पार्ट आपको खुद करना है। चलो बच्चों, ये आपने नोट कर लिया होगा, आगे देखिए। हाँ जी बच्चों, क्वेश्चन नंबर 3 बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट। कह रहा है tan a plus B बराबर है √3 के और tan a minus B बराबर है 1/√3 के, तो बताओ a की वैल्यू क्या है और b की वैल्यू क्या है अगर a बड़ा है b से। अगर a बड़ा है किससे, b से। अगर a b से बड़ा है तो a की वैल्यू b की वैल्यू फाइंड करो इन सिचुएशन के अनुसार। ठीक है जी। नाउ बच्चों tan a plus b is equal to √3, ये हमें गिवन है, ये हमें दिया हुआ है। अब मुझे ये चेक करना है कि क्या कहीं tan के टर्म में √3 आता है। तो अगर आप टेबल देख रहे होंगे तो आपको नजर आ रहा होगा कि हाँ जी tan के टेबल में √3 कहां पर आ रहा है बच्चों, वो 60 डिग्री पर आ रहा है। कितने पर आ रहा है? 60 डिग्री पर आ रहा है। तो जब ऐसा आ रहा है तो क्या मैं √3 की जगह tan 60 लिख सकता हूं? जी बिल्कुल। इससे आसानी क्या होगी कि tan से tan cancel हो जाएगा, और जब tan से tan cancel हो जाएगा तो a plus B बराबर 60, जो कि मेरे लिए इक्वेशन नंबर फर्स्ट का काम करेगा। ठीक है। नाउ इसी तरह tan a minus b बराबर 1/√3, तो अब ये चेक करना है कि क्या टेन। अच्छा एक बात और बता रहा हूं, अगर यहां टेन दिया तो टेन में ही चेक करोगे, साइन दिया तो साइन में ही चेक करोगे, कॉस दिया तो कॉस में ही चेक करोगे। तो बताइए टेन में 1/√3 चेक कीजिए, कहां पर आ रहा है जी? 30 पर, तो टेन 30 लिख सकता हूं इसकी जगह। 10 से 10 कट गया 30, a minus B बराबर 30, ये हमारे लिए इक्वेशन नंबर किसका काम कर रहा है? सेकंड का। किसका काम कर रहा है? Second. Now solve equation first and second. तो इक्वेशन फर्स्ट क्या है? A plus B बराबर 60। इक्वेशन सेकंड क्या है? A minus B बराबर 30। सॉल्व करेंगे, हाँ जी, प्लस माइनस कट गया, a plus a plus, तो a a 2a 60 30 90। 2 यहां बच्चों मल्टीप्लाई कर रहा है, इधर आके क्या करेगा? डिवाइड, तो 90 अपॉन 2 कैंसिल आउट 45, तो a की वैल्यू कितनी आ गई? 45। अब क्या करेंगे? Put a in equation first, a का मान समीकरण एक में रखने पर, तो a plus B बराबर 60, a की वैल्यू कितनी है? 45, तो बताइए b की वैल्यू कितनी हुई? प्लस का 45 इधर आके माइनस, और 60 में से 45 कितने गए बच्चों? 15। तो देखो a की वैल्यू 45, b की वैल्यू 15, तो बताइए क्या a बड़ा है b से? जी बिल्कुल, यानी हमारा आंसर बिल्कुल ठीक है। करो जल्दी जल्दी कीजिए, ठीक है। चलिए, हाँ जी बच्चों, अब हमें शुरू करना है क्या? अब हमें शुरू करना है एक नया टॉपिक, जिसमें हम लोग क्या करने वाले हैं, एक एंगल के बारे में कुछ थ्योरीज पढ़ेंगे ताकि हमें उसके प्रैक्टिकल इजीली समझ में आ जाए। ठीक है, चलिए तो बहुत प्यार से सीखते हैं। आपके सामने 6 फॉर्मूले लिख रहा हूं मैं, 6 फॉर्मूले लिख रहा हूं। अभी 10th class में आपके लिए ये सफिशिएंट है बच्चों, लेकिन 10th के बाद हम आगे इसको और भी चीज, इसमें और भी चीजें सीखेंगे और काफी डिटेल में सीखेंगे। तो आज ये 6 फॉर्मूले आपके सामने हाजिर है। नेक्स्ट क्लास में आपके सामने मैं 12 फॉर्मूले लिखूंगा। तो पहले ये 6 फॉर्मूले और इससे रिलेटेड क्वेश्चन आज सीखेंगे बच्चों। साइन 90 माइनस थीटा मतलब 90 के अंदर अंदर के एंगल का बारे में हमें काम करना है। 90 डिग्री के अंदर जितने भी एंगल हैं उसके लिए काम करना है। तो मेरे भाई साइन 90 माइनस थीटा यानी 90 में से माइनस करके हमें कुछ एंगल नया बनाना है। तो जब भी ऐसी सिचुएशन आ जाए बच्चों, तो साइन 90 माइनस थीटा आए तो क्या बनेगा वो? Cos theta. Theta का कहने का मतलब है कि जो एंगल यहां होगा वही एंगल कॉस के साथ में होगा। इसी तरह कॉस 90 माइनस थीटा किसके बराबर होता है? Sine theta. Tan 90 minus theta किसके बराबर होता है? Cot theta. Cot 90 minus theta किसके बराबर होता है? Tan theta. Sec 90 minus theta किसके बराबर होता है? Cosec theta. जबकि कॉसेक 90 माइनस थीटा किसके बराबर होता है? Sec theta. ठीक है जी, ये 6 फॉर्मूले आपको याद करने हैं अच्छे से, और ये 6 फॉर्मूलों के बलबूते पे हम 8.3 प्रॉपर खत्म कर लेंगे और इजी तरीके से हो जाएगा हमसे। ठीक है, तो ये 6 फॉर्मूले हैं, इसके आगे और भी फॉर्मूले हैं। 11th class में इसको बड़े डिटेल में पढ़ेंगे और ये भी पता करेंगे कि आखिरकार चेंज होने का कारण क्या है, क्यों कॉस साइन में चेंज हुआ, टेन कॉट में, कॉट टेन में, ये सारी बातें हम आगे की क्लास में जानेंगे। अभी फिलहाल आपके लिए फॉर्मूले जरूरी है, नोट करो इसे। चलो हो गया, ठीक है। चलिए 8.3 पहले का फर्स्ट पार्ट, साइन 18 डिग्री और भाई कॉस 72 डिग्री, ठीक है। और इसका सेकंड पार्ट आपको, चलो ठीक है करवाएंगे, पहले देखो इसे। अब बात यह कह रहा है इवेलुएट this, answer निकालिए इसका, ठीक है, इसका आंसर निकालिए, ठीक है जी, निकाल लेंगे बहुत प्यार से। साइन 18 कॉस 72 ये लिखा हुआ है, साइन 18 और कॉस 72 ये लिखा हुआ है।
बच्चों एक बात याद रखना, मैंने आपको टेबल के अंदर 5 एंगल पढ़ाए, 0, 30, 45, 60 और 90, ये 5 एंगल पढ़ाए। अब एक बात याद रखना, अगर ये पांचों है तब तो आप डायरेक्ट आंसर लिख सकते हो, क्यों? क्योंकि इसकी वैल्यू आपने टेबल से याद कर रखी है। लेकिन इन 5 एंगलों के अलावा कोई सा भी एंगल आ जाए, इन पांचों के अलावा कोई सा भी एंगल आ जाए तो उसको आप जो मैं अब करने जा रहा हूं उस तरीके से करेंगे, ठीक है। इन पांचों के अलावा कोई भी आ जाए तो जो तरीका मैं अब अपना रहा हूं उसी तरीके से आपको करना है। अब करना क्या है कि इनको चेंज करना है। तो चेंज कैसे करेंगे बच्चों? साइन 18 और कॉस 72, चेंज उन्हीं को करना है जो 45 से बड़े हैं। चेंज उन्हीं को करना है जो 45 से क्या है, बड़े हैं। जो 45 से बड़े होंगे उनको चेंज करो, जो 45 से बड़े नहीं है उनको बिल्कुल भी चेंज करने की जरूरत नहीं है। तो आइए शुरू करते हैं। हाँ जी, ये साइन 18 तो चेंज नहीं करेंगे, क्यों? 45 से छोटा है। कॉस 72 72, भाई इसको चेंज करेंगे क्योंकि 45 से बड़ा है। तो कैसे करेंगे भाई? क्या मैं 72 को 90 माइनस 18 लिख सकता हूं कि नहीं लिख सकता हूं? जी बिल्कुल लिख सकता हूं। क्यों? क्योंकि 72 है कौन? 90 में से 18 माइनस करेंगे तभी तो 72 आएगा। अब कुछ बच्चों के माइंड में घूम रहा है कि भाई अगर 100 में से 28 माइनस कर दे तब भी तो 72 आ जाएगा। अब बताओ ना, अब क्या करें? ठीक है, अब भी तो आ जाएगा, तो ये क्यों नहीं लिया, ये ही क्यों लिया? तो मैंने बच्चों अभी आपको जितने भी फॉर्मूले लिखवाए, 6 फॉर्मूले जो लिखवाए अभी, उसमें मैंने एंगल कहां से लेने के लिए बोला है उसको? 90 से। कहां से लेने के लिए बोला है? 90 से। तो फिर आप 100 का इस्तेमाल कैसे कर सकते हैं? बिल्कुल भी नहीं। क्यों? क्योंकि जब आपको फॉर्मूला बनाना ही 90 से है तो आप 100 का इस्तेमाल करोगे क्यों? बिल्कुल भी नहीं करोगे। तो इसलिए बच्चों आपको जो भी लेना है वो क्या लेना है? 90 लेना है। 90 डिग्री के एंगल के हिसाब से आपको एंगल बनाना है। तो एंगल कैसे बनाएंगे भाई? 72 है तो 90 माइनस 18 यह आ गया। अब एक बात बताइए, आपने अभी फॉर्मूला पढ़ा कि cos 90 minus theta बराबर होता है sin theta के, ये फॉर्मूला अभी ताजा ताजा पढ़ा आपने 6 फॉर्मूलों में से। तो जल्दी बताइए, ऊपर वाली पार्टी तो sin 18 रहेगी, लेकिन नीचे वाले को देखो cos 90 minus theta, cos 90 minus theta, तो cos 90 minus theta है किसके बराबर? sin theta के। तो लो जी sin और थीटा की जगह पे कौन है? 18, तो आ गया 18, बस कैंसिल आउट, आंसर कितना आ गया? 1। आंसर कितना आ गया? 1। इसी तरीके से इसका पार्ट 2 देखेंगे, पार्ट 2 देखेंगे, tan 26 degree और tan 64 degree, sorry tan नहीं है कॉट है, cot 64 degree. हाँ जी, अब बताओ जल्दी बच्चों, ये 45 से 45 से छोटा है तो वैसे का वैसे ही रहेगा, ये 45 से बड़ा है तो इसको चेंज करेंगे कैसे, 90 माइनस 26, क्यों? क्योंकि 90 माइनस 26 64 होता है, ठीक है। अब अभी अभी हमने फॉर्मूला पढ़ा कि cot 90 minus theta बराबर होता है tan theta के, बराबर किसके होता है, tan theta के। तो बताओ tan 26 बराबर cot 90 minus theta, cot 90 minus theta किसके बराबर, tan theta. तो tan theta की जगह 26, कैंसिल आउट, आंसर 1 है, सिंपल। चलिए आप मेरे को इसका थर्ड पार्ट करके दिखाइए, अगर ये नहीं होगा तो फिर मैं कराऊंगा। Cos 48 cos 42 करो, इसे नोट भी करो और इसे करके भी दिखाओ जल्दी, 2 मिनट का टाइम है, ठीक है। चलिए थर्ड पार्ट कोशिश की, जिससे नहीं हुआ कोई बात नहीं, मैं करा रहा हूं, देखो जरा थर्ड पार्ट। हाँ जी, तो ये 45 से बड़ा, इसी को चेंज करेंगे, cos 90 minus 42, क्योंकि 90 में से 42 जाएगा 48 आ जाएगा जी, बिल्कुल आएगा। तो जल्दी बताओ cos 90 minus theta क्या होता है, sin theta, और थीटा की जगह पे आएगा 42, ठीक है। एक मिनट एक मिनट, कुछ क्वेश्चन गलत तो नहीं लिख दिया मैंने? ओहो सॉरी सॉरी सॉरी, यहाँ sin 42 है, सॉरी बच्चों, sin 42 है यहाँ पे, my mistake, sin 42। तो ये प्लस का sin 42 या माइनस का, तो कट के जीरो हो गया, कट के क्या हो गया, जीरो हो गया, ठीक है। चलिए तो इसका फोर्थ पार्ट आप खुद करेंगे। अब मैं सेकंड का फर्स्ट पार्ट करा रहा हूं, Tan 48, tan 23, tan 42, tan 67। कह रहा 1 के बराबर प्रूफ करो। किसके बराबर प्रूफ करो? 1 के बराबर प्रूफ करो। ठीक है जी। चलिए अब उन्हीं उन्हीं को चेंज करेंगे बच्चों हम जो 45 से बड़े हैं, और जो 45 से बड़े नहीं है उनको चेंज हम नहीं करेंगे। चलो लेफ्ट हैंड साइड, हाँ जी, tan 48 बड़ा है 45 से, जी बिल्कुल, तो कैसे लिखेंगे? 48 को हम लिख सकते हैं 90 माइनस 42। Tan 23, 45 तो छोटा है छोड़ दो। Tan 42, 45 तो छोटा है छोड़ दो। हाँ भाई, और क्या भाई, tan 67 ये 45 से बड़ा है भाई, इसको करेंगे तो ये क्या होगा 90 माइनस 23। ठीक है जी। तो जल्दी बताओ tan 90 minus theta किसके बराबर होता है? Cot theta. फॉर्मूले में देखते रहेंगे, जो फॉर्मूले आपको लिखवाए गए हैं उसमें देखते रहो कि tan 90 minus 42 किसके बराबर है? कॉट के। तो बस बात खत्म। हाँ जी, तो कॉट थीटा ये चेंज होगा नहीं, ये चेंज होगा नहीं, ये tan 90 minus theta, तो बताओ tan 90 minus theta भी क्या होता है? कॉट थीटा। तो कॉट थीटा की जगह पे क्या है? 23। अब देखो, अब याद करो 8.1 अपना बचपन, ट्रिग्नोमेट्री में अपना बचपन याद करो कि भैया कॉट किसका उल्टा होता है? tan का, या tan किसका उल्टा होता है? कॉट का। तो जिस मर्जी को भी चेंज कर दो। तो मान लो हमने कॉट को चेंज किया तो कॉट किसका उल्टा होता है? tan का। 1 upon tan 42, tan 23, tan 42, cot 23, तो भाई किसका उल्टा होता है? tan का। हाँ जी, तो tan 42 से tan 42, tan 23 से tan 23, तो 1 इंटू 1 क्या आ गया आंसर? 1। तो इस तरीके से प्रूफ करना है, हैंस प्रूफ्ड करिए। इस तरह सेकंड पार्ट आपको खुद करना है इसका, ठीक है, ठीक है बच्चों। तो यहां तक आप कोशिश करना, ठीक है। आज की क्लास में यहीं खत्म कर रहा हूं, ठीक। नेक्स्ट क्लास में मैं इसके आगे के क्वेश्चंस करवाऊंगा आपको, और 8.3 पूरे प्रॉपर खत्म होके 8.4 शुरू कराई जाएगी आपको, ठीक है। तो आप इसे खत्म करिए, ठीक है, और फिर नेक्स्ट क्लास में हम लोग इसके आगे की कहानी शुरू करेंगे। चलिए बाय।